Good evening friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही अच्छा hair colour शेयर कर रही हूँ, जिससे बालों का कलर डार्क बरगंडी बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कैसे बनाएंगे। सबसे पहले लेंगे दो मीडियम साइज़ की बीटरूट। अगर आपके पास जो बीटरूट है बहुत ही ज़्यादा बड़ी है तो आप एक ही लेंगे। इस तरह से है जैसे मैं दिखा रही हूँ तो आप दो लेंगे। फ्रेश बीटरूट लेनी है, ठीक है। फ्रेश बीटरूट का रिज़ल्ट ज़्यादा अच्छा मिलता है। इसका जो जूस होता है ये हमारे बालों पर कमाल करता है। मैंने बीटरूट को अच्छी तरह से बिल्कुल वॉश कर लिया है। उसके बाद मैंने इसे ग्राइंडर जार में डाला है और बीटरूट का कलर बहुत ही पक्का होने के साथ साथ बीटरूट हमारे बालों में एक नेचुरल शाइन देता है, बालों को डीपली कंडीशनिंग भी करता है। बीटरूट को, दोनों बीटरूट को मैंने ग्राइंडर जार में डाल दिया है। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। मैंने इसमें पानी का एक ड्रॉप भी ऐड नहीं किया है, ठीक है। अब हम इसे छान लेंगे। मैं इस तरह छन्नी से छान रही हूँ। अब जैसे कंफर्टेबल हो वैसे आप छान सकते हैं। लगभग चार से पाँच चम्मच हमें यहाँ पर बिल्कुल प्योर बीटरूट का जूस मिल जाएगा। इसे इस बीटरूट को अब हम जूस को हम साइड में रखेंगे। अब देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा दिख रहा है। अब हम क्या करेंगे, बाकी का जो हमने छाना था बीटरूट उसे भी हम यूज़ करेंगे। हम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे यहाँ पर किसी भी चीज़ को। तो हम उसमें पानी डालेंगे। मैंने पहले ग्राइंडर जार में पानी डाला है। यहाँ पर प्लीज़ आप पीने के पानी का यूज़ करेंगे, हार्ड वाटर का यूज़ नहीं करेंगे। इस बात का ध्यान रखें, मैं हमेशा अपने वीडियो में बोलती हूँ। अब जो हमने बीटरूट छाना था जो ऊपर से बच गया है उसे हम डालेंगे लोहे के बर्तन में और उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी, ठीक है। पहले हमने बीटरूट का जूस निकाल कर चार से पाँच चम्मच साइड में रखा है। अब जो बाकी की बीटरूट थी वो हम इसमें डालेंगे, क्योंकि अभी भी उसमें काफ़ी सारी गुडनेस है। अब मैंने इसमें लगभग एक गिलास के जितना पानी डाला है। अब इसमें आपको डालना है एक से डेढ़ चम्मच के जितनी चाय पत्ती। जो भी आपके घरों में चाय हो, अगर बड़ा चम्मच है तो एक ही चम्मच डालें, अगर बिल्कुल छोटा चम्मच है तो डेढ़ चम्मच, बस इससे ज़्यादा नहीं चाहिए। और आधा चम्मच के जितना, मतलब एक छोटा चम्मच डालेंगे कॉफ़ी पाउडर। ये तीनों ही नेचुरल डाई का काम करती है, बालों को कलर देने के साथ साथ बालों में थिकनेस भी देती है। अब डालेंगे इसमें सात से आठ लौंग। लौंग भी बालों के कलर को डार्क करने के साथ साथ बालों की जड़ों को मजबूत भी बनाता है। इसमें मैं थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी। अब रखेंगे इसे गैस पर, गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, तो जो भी वीडियो डालूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें।
अब मैंने यहाँ पर ली थी आठ से दस hibscusleaves, गुड़हल की पत्तियाँ। इनकी मैं जितनी तारीफ़ करूँ उतना कम है। विटामिन सी तो होता ही है इसमें, पर ये बालों को न ही सिर्फ कलर देती है डार्क, बल्कि ये बालों को मजबूत बनाने के साथ साथ बालों को बहुत ही ज़्यादा सिल्की, शाइनी, स्मूथ बनाती है, डीपली कंडीशनिंग करती है। अगर आपके पास है तो ज़रूर ऐड करें, अगर नहीं है तो आप इसे स्किप कर दें, ठीक है। पर जिनके पास है वो ज़रूर डालें, नहीं तो आप यहाँ पर एक छोटा चम्मच मेथी दाना का भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि वो भी हमारे बालों के लिए उतनी ही बेनिफिशियल है जितनी हिबिस्कस की लीव्स। पर जिनके पास हिबिस्कस की लीव्स हैं वो डालें। अब मैंने हिबिस्कस की लीव को अच्छी तरह से वॉश कर लिया था, उसके बाद हल्का सा ग्राइंड करके डाल दिया और फिर मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड किया है, क्योंकि क्या है, कभी भी पानी हमें कम नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा ज़्यादा ही बनाएं। अगर बच जाए तो हम इसे टोनर की तरह यूज़ कर सकते हैं या फिर शैम्पू में मिलाकर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह से सात से आठ मिनट मैंने बॉईल कर लिया है। गैस के फ्लेम को बंद करेंगे, इसे लगभग आधा से पौन घंटा इसी तरह से छोड़ देंगे, ठीक है। उससे ज़्यादा भी आप चाहें तो थोड़ी देर रख सकते हैं। मैंने लगभग फोर्टी फाइव मिनट्स के आसपास इसे छोड़ा था। अभी भी ये थोड़ा सा गर्म है। अब हम इसे छान लेंगे। मैं इस तरह छन्नी से छान रही हूँ, बिल्कुल अच्छी तरह से प्रेस करके छानें, चाहे तो छन्नी से छानें, चाहे तो किसी पतले कपड़े से, आपको जैसे कंफर्टेबल हो वैसे छानें। सूप की छन्नी से छानने की कोशिश ना करें, नहीं तो चाय की पत्ती पूरी नीचे आ जाएगी। मैंने इसे इस तरह से चाय की पत्ती के छन्नी से अच्छी तरह से छान लिया है। एक बहुत ही अच्छा सा हमें लिक्विड मिला है। अब हमने फिर से वही की लो, लोहे की कढ़ाई ली है। अब इसमें आपको डालनी है हीना, मतलब मेहंदी। जितनी आपके आपको अगर सिर्फ जड़ों में लगानी है तो आप उसके हिसाब से लेंगे, अगर आपको पूरे बालों में लगानी है तो उसके हिसाब से लेंगे। हीना भी नहीं सिर्फ एक नेचुरल कलर का काम करती है, बल्कि बालों को मजबूत भी बनाती है, बालों में थिकनेस भी देती है। बस अच्छी हीना होनी चाहिए। अब फिर से हम इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच के जितना कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी का हमने लगभग पहले भी एक छोटा चम्मच यूज़ किया था, अब भी। अब क्या करेंगे, जो हमने beetroot का जूस निकाल कर रखा था साइड में, लगभग चार से पाँच चम्मच पहले आप उसे इसमें ऐड करेंगे, ठीक है। एक अच्छा कलर चाहिए तो प्लीज़ इसी तरह करें। और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगी कि इसे अगर आप यूज़ करते हैं तो मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें। अब क्या करेंगे, हमने जो पानी बनाया था उससे हमने इसकी स्मूथ पेस्ट बना ली है। अभी ये थिक है। अब इसमें आपको डालना है या एक से डेढ़ चम्मच के जितना लेमन जूस या लगभग डेढ़ से दो चम्मच के जितना एप्पल साइडर विनेगर, जो भी दोनों को आप दोनों में से आप जिसके लिए कंफर्टेबल हो, जो आपको सूट करता हो। मैंने लगभग दो चम्मच डाला है एप्पल साइडर विनेगर। इससे कलर भी डार्क होगा और नेचुरल शाइन भी आएगी बालों में। और एप्पल साइडर विनेगर हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी होता है। अब जो ऊपर से मैंने उसका स्मूथ पेस्ट बना लिया, ये जो बच गया है इसे आप चाहें तो टोनर की तरह यूज़ करें और नहीं तो आप इसे अपने शैम्पू में डालकर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे आपको ओवरनाइट रखना है, कम से कम बारह से चौदह घंटे, चाहें तो एक दिन पूरा भी रख सकते हैं। उसके बाद ये कुछ इस तरह का दिखेगा। अब इसे मिक्स करें। देखिए ये काफ़ी थिक है, इतना थिक है ना, लगाने से वो बराबर लगता नहीं है बालों को। तो हम इसे थोड़ा सा पतला बना लेंगे। जो हमारा पानी बच गया था ना, उससे ही हम इसे थोड़ा सा पतला बनाएंगे। तो ये क्या होगा, बालों में अच्छी तरह से चिपकेगा। अब इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करें। अपने साफ बालों में बिल्कुल छोटे छोटे सेक्शन करके इसको आपको लगाना है। कम से कम तीन से साढ़े तीन घंटे ज़रूर रखें, शावर कैप पहने। उसके बाद सिर्फ नॉर्मल पानी से अपने बालों को वॉश करें। एक से दो दिनों के बाद अच्छी तरह से ऑयलिंग करें और उसके बाद शैम्पू करें, बिल्कुल माइल्ड शैम्पू करें, ठीक है। और प्लीज़ मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching.